Hi, so this one is again a doubt from your side, जो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, which one is a five set theory diagram का क्वेश्चन। मैं चाहता हूं कि वीडियो को करना पॉज, अगर आपने क्वेश्चन सॉल्व नहीं किया तो इसको सॉल्व करना है, या ये क्वेश्चन आपके टेलीग्राम ग्रुप या आपके डाउट ग्रुप में पोस्ट हो गए होंगे, आप इसको सॉल्व करना। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, वीडियो को पहले मत देखना। तो चलो हम देखना क्या चाहते हैं, हम इस क्वेश्चन को समझना चाहते हैं कि बॉस ये क्वेश्चन है क्या। तो मैं पहले आपको दो तीन बातें बताता हूँ कि अगर आपके पास दो डेटा सेट है तो आप इस दो डेटा सेट को इस टाइप से ड्रॉ करते हो। ये क्या है ए, ये क्या है बी। मान लो कि ये टोटल समेशन ए है, टोटल समेशन बी है, हमें देखना है ए बी सी। तो अगर मैं आपसे बोल दूं कि ये टोटल डेटा सेट टेन है, ये टोटल डेटा सेट थर्टी है और इस वैल्यू को मैं फाइव मान लूं तो मुझको पता है ये भी फाइव होगा, ये भी फाइव होगा। तो हमें ये पता है कि दो सेट डायग्राम कैसे ड्रॉ करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि इसमें a प्लस सी को वी से एग्जैक्टली वन और b को हम क्या बोलते हैं एग्जैक्टली टू। ये सब जो वर्ड है एग्जैक्टली वन, एग्जैक्टली वन का मतलब मैं किसी एक सेट में हूं, टू का मतलब है exactly two. What it's mean, अगर आप एग्जैक्टली वन और एग्जैक्टली टू को ऐड करते हो तो ये दिखेगा five plus this one is twenty five, actually five और थर्टी है, twenty five plus five is thirty plus five is thirty five, ये दिखेगा फाइव प्लस ट्वेंटी फाइव, ये आपका एग्जैक्टली वन है, प्लस फाइव इज व्हाट थर्टी फाइव। अगर आप एग्जैक्टली वन और एग्जैक्टली टू को ऐड करते हो तो आपको दिखता है कि कितने नंबर्स ऑफ लोग पार्टिसिपेशन किए हैं। बट आप आउटर वैल्यू को जब ऐड करते हो which is ten plus thirty, ten में आपके पास क्या है, टेन में आपके पास ए प्लस बी है और थर्टी में आपके पास क्या है, बी प्लस सी है। जब आप इसे ऐड करते हो ये डेटा आपका क्या होता है फोर्टी, और ये एग्जैक्टली डेटा क्या है, ये डेटा है A plus C and the twice B. A plus C का वैल्यू क्या है, दैट इज एग्जैक्टली वन, और ये क्या है two, twice of exactly two, because exactly two data आपके दो डेटा सेट में है। जब आप इसको ऐड करोगे, जब आउटर डेटा को ऐड करते हो तो बी टू टाइम्स ऐड होता है, दिस वैल्यू इज फोर्टी। मैं आपको फिर से रिपीट करता हूँ, थ्री डेटा सेट में, तो आप शायद थ्री डेटा सेट में इस क्वेश्चन को और बेटर तरीके से सॉल्व समझ पाओ। अगर आपके पास ए बी सी टोटल तीन डेटा सेट है और this is small A small B small C, small A small B small C को वी से एग्जैक्टली वन, मैं इसको एग्जैक्टली वन बोलता हूं, इसे मान लेते हैं M N O, M plus N plus O is exactly two data set. Exactly two data set का मतलब वो दो सेट में पार्टिसिपेट कर रहा है, और दिस वैल्यू को मैं मान लेता हूं क्या Z, Z is the exactly three data set. तो आपको कुछ बातें पता होनी होगी। अगर आप A B C M N O और जेड को ऐड करते हो तो आप exactly one data set, exactly two data set और एग्जैक्टली थ्री डेटा सेट को अगर आप एक बार ऐड करते हो तो ये सम टोटल होता है, ये यूनियन होता है कि कितने लोग पार्टिसिपेट किए थे ये दिखता है। बट जब मैं डेटा सेट के आउटर वैल्यूज को ऐड करना स्टार्ट कर दूं, A plus B plus C, तो इसमें दिखता है एग्जैक्टली वन वंस दिखेगा बिकॉज ए बी सी है, एग्जैक्टली ट्वाइस टू टाइम्स दिखेगा, एग्जैक्टली थ्राइस थ्री टाइम्स दिखेगा बिकॉज तीनों में दिख रहा है। ये जो डेटा होता है ये A plus B plus C होता है। तो ये दो छोटे से इक्वेशंस हमें अगर पता चल गए तो हम इस क्वेश्चन को बहुत ईजिली तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। हमें इस इक्वेशन फॉर्म को देखना होगा। दूसरा, अगर दो डेटा म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होता है, मतलब उसमें कुछ कॉमन नहीं होते हैं, तो हम उसे अलग-अलग ड्रॉ करते हैं, इसको याद रखना। और अगर तीन डेटा सेट है जिसमें दो data A and B mutually exclusive है, सी अगर आपके दोनों में कॉमन हो सकता है तो हम इसको इस तरह से ड्रॉ करते हैं। That one is what exclusive data. अगर सिमिलरली आपका फोर डेटा सेट ड्रॉ करना चाहते हो तो आपको पता है कि फोर डेटा सेट ड्रॉ करने का कुछ इस टाइप का तरीका होता है, बट ये सारे तरीके अपने आप में बहुत गंदे दिखना स्टार्ट होते हैं। तो जनरली ये क्वेश्चंस अपने आप में बहुत ज़्यादा टफ और ट्रिकी होता है। लेकिन हम क्वेश्चन जब भी देखते हैं, मैं इसको क्लियर कर दे रहा हूँ, शायद आपको ये समझ में आ गया होगा, हम जब भी क्वेश्चन सेट थ्योरी के क्वेश्चंस को देखते हैं तो एज अ होल पूरे स्टेटमेंट को देखना स्टार्ट करते हैं। तो जब इस क्वेश्चन को आप पढ़ोगे तो एज अ होल देखना स्टार्ट करना, बीच में रुकने के पहले मैं बोलूंगा कि एक बार क्वेश्चंस को देख लेना। We have what film maker OTT total कितने हैं, 650 family of a society had taken subscription of at least one of the 5 OTP. At least one of the 5 OTP, 640 total है। तो जो पहला इक्वेशन बनेगा वो क्या बनेगा, 1 plus twice plus thrice plus 4 times plus 5 is actually equal to 640। हमारा पहला स्टेटमेंट है, ये इक्वेशन नंबर 1 यही बनेगा कि अगर सिंगल आप OTT पे हो, डबल OTT पे हो, ट्रिपल OTT पे हो, अगर मैं एग्जैक्टली अगर मैं बात करके बात करना स्टार्ट करूं तो ये डेटा मेरा 640 होगा। 640 is the total number of members जो पार्टिसिपेशन करते हैं आपके सर्वे में, जो और सर्वे में पॉजिटिव पार्टिसिपेशन करते हैं, ऐसा नहीं है कि वो किसी में नहीं हो, ऐसा नहीं है। और ये दिया हुआ है क्या, maximum participation of the any family is the 3, मतलब ये दोनों मेरे 0 0 हैं। तो जो मेरा पहला इक्वेशन निकल के आ रहा है वो मेरा ये निकल के आ रहा है, इन तीनों का समेशन 640 है। ये मेरा पहला समेशन निकल के आ गया। मैंने कहा चलो ठीक है, एग्जैक्टली 1। अब क्या है, subscriber P and D do not participate in the P A and D का मतलब P D का यूनियन और इंटरसेक्शन दोनों। तो मैं बोलता हूं कि चलो मैंने इस डेटा सेट को P बोला, इस डेटा सेट को मैंने D बोला, ये N और M के साथ म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, मैंने इसको N बोला, इसको मैंने M बोला। क्या आपके V के बारे में कोई बात की गई है? V के बारे में कोई बात नहीं की गई है, तो आप एक V का डेटा सेट बनाओगे जो सबके साथ वर्कआउट करना चाहेगा। मैं सबके साथ वर्कआउट करना चाहता हूँ। मैं इसमें फिर से नोमेनक्लेचर कर देता हूँ। ये क्या है, A B C D. A B C D का क्या मतलब है, एग्जैक्टली ठीक है, फिर मैं नोमेनक्लेचर करता हूँ कि टू टू वाले कौन है, इसको मैं मान लेता हूँ M, इसे मानता हूँ N, इसे मानता हूँ O, इसे मानता हूँ P, इसे मानता हूँ Q, इसे मानता हूँ R। ये कौन से वाले हैं? ये वो लोग हैं जो दो दो वाले हैं, बिकॉज दो सेट डेटा सेट में है। और ये जो ए बी सी डी है उसके साथ मैं एक ई को और एक्स्ट्रा प्लॉट करना चाहता हूँ। How comes and why? Because E भी अकेला डेटा सेट में है। और इसके बाद मेरा क्या बचा है, इसे मान लो एक्स और वाई, ये वो लोग हैं जो तीन में पार्ट हैं। जैसे एक्स को देखो वो V में भी है, P में भी है, O में भी है। तो ये मैंने आपको समझाने के लिए ये पूरा का पूरा डायग्राम बनाया। और जब भी हम लोग करते हैं तो मैं बोलता हूँ कि चलो मैंने इसको तो पूरा यूज कर दिया, मैंने इसको भी पूरा यूज कर लिया, मैंने पॉइंट वन को यूज कर दिया। P में कितने डेटा है? P में टोटल 280 डेटा है। D में कितने डेटा सेट हैं? D में टोटल 200 डेटा सेट है। V का डेटा सेट कितना है? V में 310 डेटा सेट है। 65 किसमें है? 65 आपके N में है, 65 N में है। एंड M में कितने हैं? 95 है। मैं आपको फिर से एक बात रिकॉल करना चाहता हूं, अगर आपके सारे वैल्यूज आउटसाइड दिख जाते हैं, अगर आपके सारे वैल्यूज आउटसाइड दिखना स्टार्ट होते हैं, 5 डेटा 5 का डेटा दिखता है, तो ये तो था एग्जैक्टली। अब हम ड-, अगर मैं सबको ऐड कर दूं, this one is 480 and the 790 and this one is 950, तो मैं बोल सकता हूं एग्जैक्टली 1, ट्वाइस को डबल, थ्राइस को ट्रिपल, 4 को 4 टाइम्स एंड 5 को 5 टाइम्स में अगर ले दूं तो ये 950 दिखेगा। But as per our conditions ये दोनों जीरो हैं, तो इक्वेशन जो मेरी बनेगी वो बनेगी 1 plus 2 of twice plus 3 of thrice is equal to 950। जब भी ये इक्वेशन बनता है और ये इक्वेशन बनता है, से this is equation number A, equation number B, तो हमारा जो एक पहला काम होता है कि इक्वेशन बी से इक्वेशन ए को सब्ट्रैक्ट कर दो। बीगर कोफिशिएंट से ये पहला काम करो, जिससे मुझे पता चलेगा एग्जैक्टली 1 सब्ट्रैक्ट हो गए। तो twice of exactly 2 and the 1 अगर सब्ट्रैक्ट होकर ये दिखेगा तो ये दिखेगा 2 और यहां से दिखेगा ट्वाइस ऑफ 3। ये डेटा क्या होता है, अगर मैं सब्ट्रैक्ट कर दूं तो ये 310 जाएगा। कभी भी आपसे, मैं आपको फिर से बोलता हूं, आपको समझना और देखना क्या है कि if you have a total participation, पहला इक्वेशन तो आपका ये बनता है अगर क्वेश्चन कॉम्प्लिकेटेड हुई तो। दूसरा, अगर आपके सारे सेट के इन पूरे डेटा सेट दिए हुए हैं तो 1 ट्वाइस 3 करके आप उसको ऐड करके 950 बना लेना, आपका ये बनना स्टार्ट होता है। तो मैंने कहा चलो यहां तक तो मैंने बनाया, यहां तक मेरा बन रहा है, अब हम ऊपर चलते हैं। और उसके बाद जब ये दोनों इक्वेशन होते हैं तो हम इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करते हैं। इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करके मेरे पास ये डेटा आ गया। मैंने कहा अभी तक जितने भी हुए मैंने यूज कर दिया है, मैं बाद में देखता हूँ। If 50 family has taken subscription of 3 OTT, अगर 50 फैमिली, अगर ये डेटा 50 है, मैं लिख लेता हूं कि जो मेरा डायग्राम बना है, अगर ये डेटा 50 है तो ये 200 होगा, डबल वाला डेटा कितना होगा, 210 होगा। मैंने एक और क्वेश्चन के डेटा को निकाल दिया, मतलब मैंने इसको भी यूज कर दिया, मुझको ये पता है। <clears throat> Not a single family member subscribe V N M. V N M, N का मतलब इंटरसेक्शन, V N M को देखो ये कौन सा है, तीन data set. V N M कहाँ पे मेरे पास, यहाँ पे है, ये मेरा जीरो है, यहाँ पे कोई भी मेंबर नहीं है। अगर ये जीरो है तो मुझको पता है तीन डेटा सेट अगर 50 है तो एक्स का वैल्यू 50 होगा। How comes? Because three data set मतलब वो डेटा सेट जो तीन जगह पार्टिसिपेट किया है इस 50 है as per the one of the data point three से, तो मुझको पता है अगर ये 50 है तो ये इन दोनों का समेशन होता है, बट दिया हुआ है ये जीरो है तो ये 50 होगा। मैंने इसको भी निकाल दिया, मैंने कहा चलो हमने लिख लिया, इसको लिख दिया। 150 memory subscribe exactly two platforms out of PDV, out of PDV. अब देखो P D V यहाँ पे एग्जैक्टली 150 है, तो ये जो नया इक्वेशन बन के आ रहा है मैं उसको भी लिखता हूँ, M plus N plus O, ये P D V में एग्जैक्टली 2 है, ये क्या है 150 है। हमने सारे पॉइंटर्स को अपने यहाँ पे उतार लिए जो भी उतारना था। मतलब पहला मदर स्टेटमेंट से मैंने इक्वेशन बनाया 640 का, उसके बाद इससे मैंने डायग्राम बनाना स्टार्ट किया कि जब तुम म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है तो अलग-अलग दिखोगे और बीच में आप कॉमन आपका पॉइंट होगा जो दोनों को जोड़ रहा होगा। इस डेटा सेट्स को मैंने प्लॉट किया और मैंने दूसरा इक्वेशन बना लिया बिकॉज इसमें सारे पांचों डेटा सेट का की बात की गई थी और अलग-अलग हमने बनाना स्टार्ट किया। जब आप डेटा सेट बनाते हो तो एग्जैक्टली इस क्वेश्चन में हमें 3 टू 4 से हार्डली 5 मिनट का टाइम लगेगा इस पूरे डेटा सेट को बनाने में। मैं तो आपसे बात कर रहा हूँ, इसलिए ज्यादा टाइम लग सकता है। अब पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। How many family subscribe exactly two OTT? Exactly two OTT का मतलब दिस डेटा सेट जो हमने पहले ही निकाल दिया है। Answer of this question is 210। The number of families who subscribe exactly one OTT कितना है? एग्जैक्टली वन OTT कितना है? तो देखो एग्जैक्टली वन OTT आप कहीं से भी निकाल सकते हो। एग्जैक्टली 2 आपका 210 है, ये डेटा 210 है, ये डेटा आपका कितना है 50 है। तो ये जो हो गया आपका, ये कितना हो गया 260 हो गया, दोनों को ऐड करके। अगर मैं 640 से सब्ट्रैक्ट कर दूं, दिस में 0, ये 14 से 18 जाएगा, यहाँ 5 जाएगा, तो एग्जैक्टली 1 कितने हैं 280। Answer this question is 280। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, बस प्लस माइनस करना है, डेटा सेट को सही प्लॉट करना है, आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the number of families who subscribe both P and V is 100। जो P and V, P and V, इसका मतलब क्या है, P एंड V का मतलब ये इंटरसेक्शन है, ये 100 है। मतलब अगर यहाँ पे 50 आपके पास पहले से था तो M का डेटा भी कितना होगा, 50 होगा। तो मैं इस M को 50 लिख लेता हूँ, बेटर दूसरे कलर से लिख लूँ तो ज़्यादा इजी होगा। दिस वन इज 50, मैंने इस डेटा को लिख लिया। Number of family who subscribe both P and D is 80, P and D is 80, P and D का मतलब P और D का इंटरसेक्शन अगर यहाँ 50 है तो ये मुझको पता चल गया कि ये 30 है। मैंने इसको भी लिख लिया। How many family must subscribe both D and V, D and V को हमें देखना है कि कितने लोग हैं। तो देखो आपके पास यहाँ पे क्या है, D एंड V का मतलब आपके पास क्या है, ये डेटा सेट आपका कितना है। तो ये आपका क्या था, M, आपके पास कितना है 50, आपके पास कितना है 30। तो O की जो वैल्यू होगी 150 से O बिकम 70। अगर O आपका 70 है और हमसे पूछा गया है D एंड V का इंटरसेक्शन, तो D एंड V का इंटरसेक्शन में 50 प्लस 70 120 आएगा। और हम इस क्वेश्चन को बहुत इजीली, बहुत प्यार से सॉल्व कर सकते हैं। तो मैंने अपने स्टूडेंट क्या, मैं सबसे यही बोलता हूँ, सेट थ्योरी में अगर आपका मैक्सिमा मिनिमा या इनइक्वालिटी नहीं दिखता है तो सेट थ्योरी राउंड 1 का क्वेश्चन होता है जो हमने सॉल्व किया। हाँ, आपको सेट थ्योरी में कुछ बनाने में इशू हो रहा होगा बट वो बहुत ईजिली बन जाएगा। सो आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन जो आपके हैं 210, 218, 120। अगर आपका कोई भी डाउट हो तो आप feel free to ping me, हम और भी क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे आपके साथ। माई सेल्फ Amiya, मैं देना चाहता हूँ अपना बेस्ट, आप अपने डाउट्स पूछते रहो और बिफोर एग्जाम सारे डाउट क्लियर करना। God bless you, happy learning and bye bye. Okay.